हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब? I hope you all are doing great. स्वागत है आपका इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पीडब्ल्यू पर। मैं हूं आपकी दोस्त और आपके फिजिक्स एजुकेटर रूपल कल्याण। तो बच्चा लोग, मुझे पता है कि आप लोग अभी क्या सोच रहे हो, बताऊं चिंकी बताऊं?
Yes ma'am.
तो आप लोग ये सोच रहे हो कि आज के सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं, किस किस चीज के बारे में बात करने वाले हैं, है ना चिंकी? राइट
मैम, एकदम राइट।
ओके बच्चा लोग, तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले और ये जानने से पहले कि इस पर्टिकुलर सेशन में हम किन किन चीजों के बारे में बात करने वाले हैं, मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन करना चाहती हूँ। पूछूं चिंकी, पूछूं?
हाँ मैम पूछो।
ओके, तो बच्चा लोग आप ये बताओ कि अभी जैसे कि आप अपने आसपास अगर नजर डालो अपने रूम में, तो आपको बहुत सारी चीजें दिखाई दे रही होंगी, राइट? और अगर आप लोग ध्यान दें तो आप लोग अभी मुझे भी अपनी स्क्रीन पर ऑब्जर्व कर रहे हो। मेरे पीछे का ये जो बहुत सुंदर बैकग्राउंड लगा हुआ है, आप इस चीज को भी ऑब्जर्व कर रहे हो। तो अगर मैं ये पूछूं कि कैसे आप चीजों को देखते हो, कैसे ऑब्जर्व कर पाते हो, आप लोग इस चीज का क्या आंसर दोगे? चिंकी आप बताओ।
मैम इसका आंसर तो बहुत ही सिंपल है, हमारे पास आईज है, इसीलिए तो हम सारी चीजें देख पाते हैं।
राइट चिंकी, मुझे पता था कि आप लोगों की साइड से या चिंकी की साइड से यही आंसर आने वाला है कि मैम हम अपने आसपास की चीजों को अपनी आईज से देखते हैं, राइट? हमारे पास आंखें हैं इसीलिए ही तो हम आसपास सब कुछ देख सकते हैं। ठीक है बच्चा लोग, you are right. लेकिन अगर मैं एक चीज और बोलूं कि हमको आंखों के साथ साथ एक और चीज का रिक्वायरमेंट होता है अपने आसपास की चीजें ऑब्जर्व करने के लिए, देखने के लिए, तो वो चीज क्या है जानना चाहते हो चिंकी? आप जानना चाहते हो?
हाँ मैम बताओ ना।
ओके बच्चा लोग, तो ये जानने के लिए हमको एक सिचुएशन में जाना पड़ेगा। चले? चलो। तो बच्चा लोग अब चलते हैं एक सिचुएशन में। आप रेडी हो Chinki? Ready?
Yes ma'am.
Okay बच्चा लोग, सो वन टू थ्री।
मैम ये क्या कर दिया, मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा। मैम।
चिंकी, आपने ही तो बोला था कि हमको चीजों को देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए आंखें चाहिए होती हैं, तो अभी भी तो आपके पास आंखें हैं, अब आपको क्यों नहीं दिखाई दे रहा?
मैम Light नहीं है ना, मुझे इसीलिए नहीं दिखाई दे रहा।
राइट, तो अब आपको पता चला कि चीजों को देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए हमको किस किस चीज का रिक्वायरमेंट होता है।
यस मैम, हमको आईज और Light दोनों चाहिए होती है, पर मैम मुझे ना बहुत डर लग रहा है, प्लीज अब Light ऑन कर दो ना।
अच्छा ठीक है, चलो बच्चा लोग तो करते हैं लाइट्स को ऑन।
यस मैम।
तो बच्चा लोग, अब आपको पता चल गया होगा कि हम लोग चीजों को कैसे ऑब्जर्व करते हैं। तो चलते हैं क्लास में और जानते हैं इसके बारे में थोड़ा और। तो चलो। तो बच्चा लोग, अब पता चला कि वो कौन सी दूसरी चीज है जो हमको रिक्वायर्ड है अपने आसपास की चीजों को ऑब्जर्व करने के लिए। अब आप बताओ कि हमको कौन-कौन सी चीजें चाहिए होती है। चिंकी आप बताओ।
मैम कि हमको चीजों को देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए आईज और light दोनों चाहिए होती है।
राइट, तो बच्चा लोग चिंकी ने सही बोला कि हमको आंखें और light दोनों चीजों का रिक्वायरमेंट होता है, तभी हम चीजों को देख पाते हैं।
मैम बट light क्या होता है?
ओके, तो चिंकी का ये क्वेश्चन है, अब ये light क्या होता है अब हम इसके बारे में जानेंगे, लेकिन light के बारे में जानने से पहले एक बार नजर डाल लेते हैं अपने टेबल ऑफ कंटेंट पे, यानी कि इस पर्टिकुलर सेशन में हम लोग किन-किन चीजों के बारे में बात करने वाले हैं, किन-किन चीजों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, एक बार ये भी तो देखें। ठीक है बच्चा लोग, तो सबसे पहले हम बात करेंगे light क्या होता है, ये जानेंगे कि light एग्जैक्टली है क्या। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे how can we see things around us, कि ठीक है light क्या होता है ये तो जान लिया, बट हम चीजों को देख कैसे पाते हैं हम ये जानेंगे। उसके बाद हम कुछ ऑब्जेक्ट्स को क्लासिफाई करना सीखेंगे, फिर हम डिफरेंशिएट करेंगे ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स और नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स में। उसके बाद हम फर्दर डिस्कशन करेंगे ट्रांसपेरेंट, ट्रांसल्यूसेंट, ओपेक ऑब्जेक्ट्स के बारे में। तो करते हैं स्टार्ट और चलते हैं सबसे पहले, सबसे पहले टॉपिक पे, जो है व्हाट इज light. सो बच्चा लोग, light is a form of energy. Light क्या है? एक एनर्जी का फॉर्म है which is needed to see things around us. अब जैसे कि हम लोगों ने देखा कि जब हम अंधेरे में गए तो हम किसी भी चीज को देख नहीं पा रहे थे, लेकिन light की प्रेजेंस में हमको सारी चीजें विजिबल थी। तो light क्या है बच्चों? Light एनर्जी का वो फॉर्म है जो हमको चीजों को देखने में हेल्प करती है। अच्छा, अब light की बात करें तो light कुछ छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी होती है, जिनको पता है हम क्या बोलते हैं, जिनको बोलते हैं हम फोटॉन्स। अब ये जो पार्टिकल्स है ये बहुत ही ज्यादा एनर्जाइज्ड होते हैं, एनर्जी की वजह से ये बहुत ही तेज स्पीड में ट्रैवल करते हैं। तो बच्चा लोग, ये थी हमारी light.
मैम light क्या होती है तो समझ आ गया, बट हम चीजें देख कैसे पाते हैं?
तो चिंकी, अभी हम उसी चीज के बारे में बात करने वाले हैं कि light क्या होती है ये तो हमें समझ आ गया, और light क्यों जरूरी होती है, क्योंकि हमको चीजों को देखना होता है। बट एग्जैक्टली प्रोसीजर क्या होता है, ऐसा क्या होता है कि जब light होती है तब हमें चीजें दिखाई देती हैं, जब light नहीं होती तो हमको कुछ भी दिखाई नहीं देता। तो बच्चा लोग एक बार ये भी जानते हैं that how can we see things around us.
देखते हैं। सो, बच्चा लोग we are able to see the objects around us only when the light gets emitted और reflected by them and enters our eyes. यानी कि हम चीजों को तभी देख पाते हैं या उन्हीं ऑब्जेक्ट्स को सिर्फ देख पाते हैं जिन ऑब्जेक्ट से या तो light क्या करे, डायरेक्टली इमिट कर कर हमारी आंखों में पहुंचे, या light क्या करे, रिफ्लेक्ट करे और फिर हमारी आंखों में पहुंचे। I know आपको थोड़ी सी मुश्किल हो रही होगी इस चीज को समझने के लिए, बट चिंकी एक बार हम पहले किसी और चीज के बारे में डिस्कस करें और फिर हम दोबारा से इस स्लाइड पर आएंगे और फिर जानेंगे कि ये बोलना क्या चाहता है, ठीक है?
Yes ma'am.
तो बच्चा लोग, जानने के लिए कि हम चीजों को कैसे देख पाते हैं, कैसे ऑब्जर्व कर पाते हैं, सबसे पहले हमको क्लासिफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स देखना पड़ेगा। यानी कि we have two types of objects. अब वो कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स हैं? So we have luminous objects and non luminous objects. अब ये कौन से ऑब्जेक्ट होते हैं तो जानते हैं। सो बच्चा लोग, ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट कौन से होते हैं? An object which produces its own light. जो ऑब्जेक्ट है वो जब खुद की light प्रोड्यूस करे, खुद की light को इमिट करे, तो उन्हीं ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलेंगे बच्चा लोग? ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स बोलेंगे। ठीक है, कुछ एग्जांपल्स देख रहे हैं तो चलो एग्जांपल्स देखते हैं। चलो तो बच्चा लोग, ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स के एग्जांपल हैं जैसे कि sun, bulb, torch, candle and fireflies. So these are the examples of luminous objects. अब चलते हैं क्लास में, चलो। तो बच्चा लोग, अब आपको पता चला कि ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं। अब देखो बच्चा लोग, ये जो ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स है, मैं बोल सकती हूँ कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये डायरेक्ट सोर्स ऑफ light है। अब सोर्स ऑफ light क्या हुआ? जिसके पास खुद की light होती है। अब ये जो कैटेगरी है ये भी दो पार्ट्स में डिवाइड होती है। कुछ सोर्सेज ऐसे होते हैं जो नेचुरल सोर्स ऑफ light होते हैं और कुछ सोर्स ऐसे होते हैं जो आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ light होते हैं। नेचुरल सोर्स ऑफ light नाम से ही पता चल रहा है, ऐसे सोर्सेज जो नेचर की तरफ से हमको मिलते हैं, जैसे कि हमने देखा था सन, स्टार्स, फायरफ्लाई, ये जितने भी एग्जाम्पल्स हैं ये नेचुरल सोर्सेज ऑफ light है। और कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं जो मैन मेड है, राइट, जो आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ light है, जैसे कि टॉर्च, कैंडल, बल्ब, राइट बच्चा लोग। तो ये थे हमारे ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स। अब ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स को हम कैसे देख पाते हैं? सो बच्चा लोग, since luminous objects gives out their own light, जैसे कि अभी हमने देखा कि जो ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स है वो अपनी खुद की light हमें पहुंचाते हैं, हमें देते हैं, तो they can be even seen in the dark, यानी कि हम डार्क में भी इन चीजों को देख पाते हैं। ऑब्वियस सी बात है, है ना। अगर आप किसी डार्क रूम में हो और आप वहां पर कैंडल light कर दो, जैसे कि ये देखो, तो क्या होएगा, हमको चीजें दिखाई देने लगेगी। हमको कैंडल की वजह से चीजें दिखाई देती है, तो कैंडल तो दिखेगी ही ना।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो डायरेक्ट सोर्स ऑफ Light है, इनकी तरफ से जो Light आती है ना, वो डायरेक्टली हमारी आंखों में जाती है। सो, बच्चा लोग यही चीज यहाँ पर लिखी है, we can see these objects even in the dark because the light they give directly enters our eyes. और दूसरे टाइप के जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्या हैं, देखते हैं। तो बच्चा लोग वो ऑब्जेक्ट्स कौन से हैं? तो हमारे पास है नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स। कौन से ऑब्जेक्ट्स? जिन ऑब्जेक्ट्स के पास अपनी खुद की Light नहीं होती या जो ऑब्जेक्ट्स अपनी खुद की Light प्रोड्यूस नहीं कर पाते, उन्हीं ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलेंगे? नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट बोलेंगे। The object which does not produce their own light are called non-luminous object. अब हम इन ऑब्जेक्ट्स को कैसे देख पाते हैं, एक बार उसके बारे में बात करते हैं। सो, बच्चा लोग, the non-luminous objects can be seen only when the light coming from a luminous object falls on their surface and gets reflected back to our eyes. अब ये क्या बोल दिया, समझ आया चिंकी, आपको आया?
No ma'am.
ओके, तो ठीक है, इसको भी अच्छे से समझते हैं, बट उससे पहले कुछ एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं कि नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स के एग्जाम्पल्स क्या-क्या हैं। सो बच्चा लोग, वी हैव अ टेबल, इसके पास अपनी खुद की Light एनर्जी नहीं होती, तो ये भी एक नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट है। बुक्स, इनके पास भी एनर्जी नहीं होती, Light इमिट नहीं करती बुक्स, तो ये भी नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स है। वी हैव फ्लावर पॉट, ये भी नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स का एग्जाम्पल है। और आपके आसपास वो जितनी भी चीजें हैं जो अपनी खुद की Light इमिट नहीं करते, वो सारी ही चीजें क्या हैं बच्चों? नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, तो बच्चा लोग अब जानते हैं कि हम नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स को कैसे देख पाते हैं। तो सपोज हमारे पास एक बल्ब है और बल्ब के सामने टेबल पर एक बुक रखी हुई है। अब बल्ब को हम क्यों देख पाते हैं? क्योंकि बल्ब जो है वो ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट है, यानी कि उससे जो Light इमिट हो रही है वो डायरेक्टली हमारी आंखों में जा रही है, इसी वजह से बल्ब हमें विजिबल है। लेकिन बुक कैसे विजिबल है? तो बच्चा लोग जब किसी भी ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट से जो Light इमिट होती है और वो नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट के सरफेस से टकरा कर वापस हमारी आंखों में एंटर करती है, तभी हम नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं। तो बल्ब से जब भी जो Light निकलेगी और बुक के सरफेस से टकरा कर जब वो Light हमारी आंखों में जाएगी, तभी हम उस नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट यानी कि बुक को देख पाएंगे। तो बच्चा लोग आपको समझ आया कि हम चीजों को कैसे देख पाते हैं? चिंकी, आपको क्लियर हुआ?
Yes ma'am.
ओके बच्चा लोग, तो ठीक है, अब हमें ये तो पता चल गया कि ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। अब हम बात करते हैं फर्दर क्लासिफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स के बारे में, यानी कि हम ऑब्जेक्ट्स को आगे फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं। किस बेसिस पे?
उस तरीके को पकड़कर जिस तरीके से वो ऑब्जेक्ट Light के साथ इंटरैक्ट करते हैं। सो, बच्चा लोग, on the basis of interaction with light objects can be classified into three different types. और वो कौन कौन से टाइप्स हैं? तो we have transparent objects, transparent materials भी बोल सकते हैं, we have translucent materials and we have opaque materials. अब एक एक करके जानते हैं इन मटेरियल्स के बारे में। सो, बच्चा लोग, depending on the behaviour towards light all the materials can be classified as transparent, translucent and opaque objects. यानी कि जिस तरीके से जो ऑब्जेक्ट है वो Light के साथ इंटरैक्ट करता है उसके बेसिस पे हम ऑब्जेक्ट को तीन कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। अब एक एक करके इन तीनों कैटेगरीज के बारे में बात करते हैं। सो बच्चा लोग, ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स कुछ इस टाइप के दिखते हैं, अभी जानेंगे कि ये क्या है एग्जैक्टली। ट्रांसल्यूसेंट जो ऑब्जेक्ट है वो कुछ इस टाइप के दिखते हैं और ओपेक ऑब्जेक्ट कुछ इस टाइप के दिखते हैं। थोड़ा बहुत जिस तो आपको मिल ही गया होगा कि किस टाइप के ऑब्जेक्ट्स हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले अब ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स के बारे में। सो बच्चा लोग, the material that allow light to pass through them and due to which we see things clearly through them are called transparent materials. ये वो ऑब्जेक्ट है जो Light को अलो करते हैं टू पास थ्रू देम और इसी वजह से हम इनके आर पार क्लियरली देख भी सकते हैं। ऐसा एग्जाम्पल कौन सा हुआ? तो ऐसा हुआ एग्जाम्पल क्लियर ग्लास का। क्लियर ग्लास के आर पार आप लोग देख सकते हो, राइट? क्यों देख सकते हो? क्योंकि वो Light को अलो करते हैं पास होने के लिए। अब कुछ और एक एग्जाम्पल लें तो एक एग्जाम्पल लें जैसे कि सपोज अगर आप किसी ग्लास में क्लियर वाटर लो और उस पर टॉर्च से Light को पास कराओ तो क्या देखने को मिलेगा कि Light जो है वो आराम से पास हो जाती है। ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलेंगे बच्चों? ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स बोलेंगे, ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स बोलेंगे। और अगर आप देखो तो आप ग्लास जिसमें क्लियर वाटर है उसके आर पार भी देख सकते हो, है ना? तो ऐसे मटेरियल्स को हम क्या बोलते हैं? ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स बोलते हैं। अच्छा, अब कुछ और एग्जांपल्स की बात करते हैं। चलो चिंकी तुम बताओ ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स के कुछ और एग्जांपल्स।
मैम मैं बताऊं एग्जांपल्स, जैसे कि हमारा विंडो पेन, यानी कि विंडो में जो ग्लासेस लगे होते हैं हम उसके आर पार भी देख सकते हैं। और जैसे कि ये ग्लासेस मैं इनके आर पार भी देख पा रही हूँ बिकॉज ये जो ग्लास है ये ट्रांसपेरेंट है। और मैम, हम्म, जो एयर होती है वो भी तो ट्रांसपेरेंट होती है ना।
वेरी गुड चिंकी। तो बच्चा लोग अब बात करते हैं अपने सेकेंड टाइप ऑफ मटेरियल्स के बारे में, जो है हमारे ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स। अब ये कौन से टाइप के ऑब्जेक्ट्स होंगे? सो बच्चा लोग, the material that allow some of the light to pass through them are called translucent material. यानी कि ये वो ऑब्जेक्ट होते हैं जो Light को थोड़ा सा पास होने देते हैं, यानी कि कुछ पोर्शन ऑफ Light को तो ये पास होने देते हैं, लेकिन कुछ पोर्शन को ब्लॉक कर देते हैं। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलते हैं? ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। तो बच्चा लोग एक होते हैं क्लियर ग्लास, अब कुछ ऐसे ट्रांसल्यूसेंट ग्लासेस भी होते हैं जिनके आर पार आप लोग क्लियरली नहीं देख पाते। तो those glasses were the example of translucent objects. कुछ और एग्जाम्पल्स के बारे में चिंकी आप लोगों को बताएगी, तो चिंकी बताओ।
मैम जैसे, आ, प्लास्टिक, फ्रॉस्टेड ग्लास और tracing paper.
Very good Chinki. तो बच्चा लोग आई होप ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स कौन से होते हैं ये भी आपको क्लियर है। अब चलते हैं अपनी थर्ड कैटेगरी की तरफ जो है ओपेक ऑब्जेक्ट्स। अब ये कौन से ऑब्जेक्ट्स होंगे आप खुद बताओ। राइट, right, तो बच्चा लोग ये वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं the material that do not allow light to pass through them and due to which we can not see anything through them are called opaque materials. यानी कि ये वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो Light को अपने आर पार पास होने ही नहीं देते, ब्लॉक कर देते हैं। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलते हैं? ओपेक ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। और इन ऑब्जेक्ट्स के आर पार आप देख भी नहीं पाते। ठीक है बच्चा लोग, तो ऐसे मटेरियल्स कौन से होते हैं? जैसे कि sheet of paper, right, sheet of wood, एक वुड का वो ले लो आप, ब्लॉक ले लो, उसके भी आर पार आप नहीं देख पाओगे। या कोई भी ऐसा सॉलिड ऑब्जेक्ट जो Light को ब्लॉक करे, वो सारे ही मटेरियल क्या होंगे? ओपेक ऑब्जेक्ट्स होंगे, ओपेक मटेरियल होंगे। कुछ और एग्जांपल्स के बारे में चिंकी हमको बताएगी। चिंकी बताओ।
मैम ओपेक ऑब्जेक्ट्स तो इतने सारे हैं, जैसे कि ये बुक हो गई, मैं खुद हो गई, जैसे कि ये पेन हो गया, ये सारी चीजें ओपेक है।
तो आई होप बच्चा लोग आपको सारी ही चीजें अभी तक क्लियर होंगी। और अब है हमारी बारी कौन से टाइम की बताओ? Quiz टाइम की। तो बच्चा लोग इस पर्टिकुलर सेक्शन में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ क्वेश्चंस के बारे में जिनके होंगे चार ऑप्शंस। पांच सेकंड का टाइमर आप लोगों को मिलेगा और उसके बाद आप लोगों को उन क्वेश्चंस का आंसर करना है। तो चलते हैं और सॉल्व करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? Dash is the source of light, यानी कि हमको सोर्स ऑफ Light बताना है इन सारे ऑप्शंस में से। अब बताओ क्या होगा answer? We have star, sun, moon, sky. चलो इसमें एक से ज्यादा सही ऑप्शंस है। अब आप लोग आंसर बताओ। तो टाइमर स्टार्ट करते हैं अब। तो बच्चा लोग आई होप इस क्वेश्चन को तो आपने बहुत अच्छे से सॉल्व कर दिया होगा। तो कौन-कौन से ऑप्शंस हैं जो सही हैं बताओ। तो वी हैव फर्स्ट स्टार्स। अब स्टार जो है वो डायरेक्ट सोर्स ऑफ Light होते हैं, बताओ। राइट, स्टार्स भी हमको ट्विंकल करते हुए दिखते हैं ना, स्टार्स के पास भी अपनी खुद की Light होती है, तो ये भी सही है। एंड वी हैव सन। भाई सन तो हमारे पास इकलौता ऐसा सोर्स ऑफ Light है जिसके कंपैरिजन में कोई और सोर्स है ही नहीं, यानी कि this is the major source of light जो रिस्पॉन्सिबल है धरती पर रोशनी के लिए, है ना बच्चा लोग। तो ये भी सोर्स ऑफ Light है। मून, अच्छा, मून सोर्स ऑफ Light है? चिंकी आप बताओ।
मैम हाँ, मून तो सोर्स ऑफ Light है, मून हमको Light देता है।
अब ये बताओ कि मून ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट है या नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट है? चिंकी आप बताओ।
Ma'am luminous object.
ओके, तो चिंकी मून जो है वो नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट है, ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट नहीं है।
मैम वो क्यों?
ओके बच्चा लोग, तो ठीक है, एक बार देखते हैं। मून जो है वो एक नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट है। ऐसा क्यों? क्योंकि उसके पास अपनी खुद की एनर्जी नहीं होती। वो क्या करता है, सन से Light लेता है और फिर उसको रिफ्लेक्ट करता है अर्थ की तरफ। इसलिए हमको ऐसा लगता है कि मून के पास अपनी खुद की Light है, जिसको हम रात की चांदनी बोलते हैं। स्काई, स्काई के पास अपनी Light नहीं होती, तो sky is not a source of Light. ठीक है बच्चा लोग, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चा लोग, हमारा अगला क्वेश्चन है, in sky earth and moon are. अब जो स्काई है उसमें अर्थ और मून किस टाइप के ऑब्जेक्ट्स हैं, हमको ये बताना है। तो we have opaque, translucent, transparent, none of these. अब आप लोग बताओ कि इन सारे ही ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। स्टार्ट करते हैं टाइमर। तो बच्चा लोग, आई होप आप लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। Then the right answer is opaque objects. क्यों है ओपेक? बिकॉज वो Light को अपने आर पार पास नहीं होने देते और उनके आर पार हम देख भी नहीं सकते, तो इसीलिए वो जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है, ओपेक ऑब्जेक्ट है। सन भी ओपेक है और अर्थ भी ओपेक है। ठीक है बच्चा लोग, अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question we have is, those objects gives out light of its own are known as. वो ऑब्जेक्ट्स जो अपनी खुद की Light प्रोड्यूस करते हैं, जो खुद की Light देते हैं, वो कौन से ऑब्जेक्ट्स होते हैं? And the timer starts now. तो बच्चा लोग, इनमें से कौन सा सही आंसर है? We have opaque, translucent, transparent and luminous object. ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। एक बार चिंकी से पूछते हैं इसका आंसर। चिंकी आप बताओ कौन सा ऑप्शन सही होगा?
मैम ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट, क्योंकि ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट ही Light का सोर्स होते हैं।
राइट बच्चा लोग, so the correct answer is luminous objects, यानी कि जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो अपनी खुद की Light देते हैं उन ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलते हैं? ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। So the next question is, light is a form of energy that makes the object. Light एक वो फॉर्म है एनर्जी की जो ऑब्जेक्ट्स को क्या बनाती है, हमारे लिए विजिबल बनाती है, इनविजिबल बनाती है, विजिबल और इनविजिबल दोनों बनाती है, या इनमें से कुछ भी नहीं बनाती। तो आप लोगों को ये बताना है। And the timer starts now.
ओके बच्चा लोग, तो आई होप ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसके बारे में तो हमने इतनी अच्छे तरीके से डिस्कस किया है कि क्या बताऊं। एक बार इस क्वेश्चन का आंसर चिंकी से पूछते हैं। चिंकी आप बताओ।
मैम विजिबल,
जो हमको चीजों को देखने में हेल्प करती है, this is that form of energy. Okay बच्चा लोग, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। And the next question we have is objects through which light can pass partially are said to be, यानी कि वो ऑब्जेक्ट्स जो light को पार्शियली पास होने देते हैं उन ऑब्जेक्ट्स को क्या बोलते हैं? And the options we have is opaque, transparent, translucent and umbra. अब आप बताओ कौन से टाइप के ऑब्जेक्ट्स होंगे? And the timer starts now. Okay बच्चा लोग,
ma'am translucent objects.
and the right answer is translucent object. अभी तो हमने डिस्कस किया था। ठीक है बच्चा लोग, तो आई होप आप लोगों को सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर होगी। तो अब करते हैं इस सेशन को एंड। तो बच्चा लोग, अब टाइम है समरी का, यानी कि इस चैप्टर में हमने क्या-क्या पढ़ा है एक बार फिर से देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने बात करी कि light क्या होता है। तो light बच्चा लोग हमको जरूरी होता है, चाहिए होता है ताकि हम चीजों को देख पाए, है ना। और light क्या है, एक एनर्जी का फॉर्म है। उसके बाद हमने बात करी कि हम चीज़ों को कैसे देख पाते हैं। तो बच्चा लोग इस बेसिस पे हमारे पास दो तरीके के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि हमारे पास होते हैं luminous objects and non luminous objects. Luminous objects वो होते हैं जिनके पास अपनी खुद की light होती है, जो light को खुद प्रोड्यूस करते हैं। और उन ऑब्जेक्ट्स को हम कैसे देख पाते हैं, क्योंकि ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स light को इमिट करते हैं, तो वो जो light है जब हमारी आंखों में डायरेक्टली जाती है तब हम ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। और कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जिनके पास खुद की light नहीं होती, वो होते हैं नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स। अब नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट को हम कैसे देखते हैं, तो नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट क्या करते हैं, ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट से जो light उनके सरफेस पे गिरती है और वो light जब बाउंस बैक कर कर हमारी आंखों में जाती है तब हम नॉन ल्यूमिनियस ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। तो बच्चा लोग, उसके बाद हमने बात करी थी फर्दर क्लासिफिकेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स के बारे में, यानी कि जब ऑब्जेक्ट्स है वो light के साथ कैसे इंटरैक्ट करते हैं उसके बेसिस पे भी हमने ऑब्जेक्ट्स की कैटेगरी को डिवाइड किया था, जिसमें हमने बात करी थी ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं और ओपेक ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं। तो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स वो ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो light को पास होने देते हैं और इसी वजह से हम ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट्स के आर पार क्लियरली देख सकते हैं। उसके कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में भी बात करी थी। One of the example is clear glass और क्लियर वाटर। उसके बाद ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट्स कौन से होते हैं जो कुछ पोर्शन light का पास होने देते हैं और कुछ पोर्शन को ब्लॉक कर देते हैं। तो इनके आर पार हम देख तो सकते हैं लेकिन क्लियरली नहीं देख सकते। At the last we have talked about the opaque objects. अब ये कौन से ऑब्जेक्ट्स होते हैं, तो बच्चा लोग जो भी ऑब्जेक्ट light को कंप्लीटली ब्लॉक कर दे उन ऑब्जेक्ट्स को हम क्या बोलते हैं? ओपेक ऑब्जेक्ट्स। एग्जाम्पल के लिए आपकी बुक हो गई, तो ये भी एग्जाम्पल है। तो बच्चा लोग, ये थी हमारे चैप्टर की समरी। अब आप लोग करो मस्ती, हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए थैंक यू।